दोस्तों जापे बात करें ना अगर iOS 15 के अपडेट के बारे में तो बहुत जाबा ऐसे लीग है जो हमको देखने को मिलते है लेकिन जहां पे मैं आपको बताता हूँ हो सकता है कि इस साल के लास्ट में जहां फिर उससे पहले भी हमको जो iOS 15 का अपडेट है वो हमको देखने क को मिल जाएंगा लेकिन जहां पे जो एपल डिवर्पर की तरफ से एक जहां पे निउस निकल के आ रहे हैं जहां पे एपल ने ऐसे साफ साफ बोल दिया है कि हम कुछ ऐसे ही मोडल होगे आईफून के जिसको हम आईउस 15 का अपडेट देगे और कुछ ऐसी मोडल है जिसको हम आईउस 15 का अपडेट नहीं देगे तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताओँगा कि कौन से मोडल को आईउस 15 का अपडेट मिलेगा और कौन से आईफून के मोडल देखने को मिलेगा वसके बाद आईफून 7 में 7 प्लस 8 में देखने को मिलेगा उसके बाद 10 जहां फिर उसको आप X बोलते हो उसको में देखने को मिलेगा उसके बाद XR में देखने को मिलेगा XS में हमको देखने को मिलेगा XS Max में हमको देखने को मिलेगा उसके बाद 11 में देखने को मिलेगा 11 Pro और 11 Pro Max में भी हमको देखने को मिलेगा जहां पे मैं आपको बताता हूँ आइफून 6S, 6S Plus और आइफून SE और आइफून 6S से पहले जितने भी आइफून है उन सब में हमको जो iOS 15 का अपडेड है वो हमको देखने को नहीं मिलेंगा अभी जो हमको latest version देखने को मिलती है वो हमको देखने को मिल लिया है आईउस की 14.4 हमको देखने को मिल लिया है लेकिन 14.5 की जहां पे बात करें उसका बीटा version आलरी आच चुका है उसमें अचली हमें आपको बताता हूँ कि क्या है उसमें एक जो अगर आपने mask लगा करेंग जब इसका स्टेबल बर्जन आएंगा तब आप इसको इंस्टाल कर सकते हैं उसमें जै है कि अगर आपने मास्क लगा के रखा भी है फिर भी जो आपका आइफून होगा वो अनलाग हो जाएंगा यही था जो मैंने आपको आज की इस वीडियो में बताया कि कौन-कौन सी आपके लिए एक नए वीडियो मना के बताऊगा तो जो दोस्त पहली बार मेरे चैनल के ओपर आए हैं जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वाई प्लीस भोगी थोड़ा सा टाइम निकाल के सब्सक्राइब कर देना थैंक्यू